हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity to commodity में स्वागत करते हैं। तो आज हम इस वीडियो में आपको कुछ कमेंट दिखाना चाहेंगे। तो यहाँ पे आप कुछ कमेंट देख सकते हैं। ये कमेंट हम क्यों दिखा रहे हैं, सबसे पहले वो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, फिर कमेंट में क्या बात किया गया उसके ऊपर हम यहाँ पे डिटेल से बात करेंगे। तो सबसे पहले जो मैं आपको कमेंट दिखा रहा हूँ वो दिखाने के पीछे मकसद ये है कि बहुत बार आपको हाफ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किया जाता है, मिस इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किया जाता है। अगर आप उस हाफ इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे या फिर मिस इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे कोई कंक्लूजन पे आते हो तो आपका गलत कंक्लूजन होगा, कोई ओपिनियन बनाते हैं तो आपका गलत ओपिनियन होगा। और यही चीज़ मार्केट में सबसे बड़ा ब्लंडर होता है और यही चीज़ रिटेल ट्रेडर को ऑपरेटर्स के जाल में फंसाता है। और अगर आपको ऑपरेटर्स के जाल से बचना है और बिग प्लेयर्स जो जाल बिछाते हैं आपके लिए, जो ट्रैप बिछाते हैं, उससे आपको बचना है तो आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लेना पड़ेगा और इन्फॉर्मेशन को अभी आपको अच्छे तरीके से इंटरप्रेट करना पड़ेगा। और आपके पास बहुत सारा इन्फॉर्मेशन होता है, लेकिन उसको आप अपने अकॉर्डिंग जो भी इन्फॉर्मेशन चूज करते हो वो गलत है। आप सारे इन्फॉर्मेशन को एक साथ एनालाइज करो और उसके बेसिस पे एक कंक्लूजन पे आओ। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, मार्केट में बुलिश साइड की तरफ कॉल बना लेते हैं, यानी बाई साइड की तरफ कॉल बना लेते हैं, कुछ सेल साइड की तरफ कॉल बना लेते हैं। अब अगर आपने बाई साइड की तरफ कॉल बनाया तो आप वही इन्फॉर्मेशन को देखोगे जो कि आपको हिंट करेगा कि मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा। आप उस इन्फॉर्मेशन को छोड़ देते हो जो हिंट करता है कि मार्केट नीचे की तरफ जाएगा, और इसलिए जब मार्केट नीचे गिरता है तो आपको समझ में नहीं आता कि मार्केट नीचे गिरा क्यों है। इसलिए गिरा है क्योंकि आपने सिर्फ हाफ इन्फॉर्मेशन को पकड़ा है, जिस इन्फॉर्मेशन से आपको मतलब था वही इन्फॉर्मेशन आपने पकड़ा है, बाकी इन्फॉर्मेशन छोड़ दिया, और वो इन्फॉर्मेशन भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। सिमिलरली जो लोग सेल साइड की तरफ जाते हैं वही सिर्फ सेल साइड की तरफ वाले इन्फॉर्मेशन पे ही फोकस करते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको दोनों तरह का इन्फॉर्मेशन पे फोकस करना है और यही रिटेल ट्रेडर की सबसे बड़ी गलती होती है। इसलिए रिटेल ट्रेडर मैक्सिमम ट्रैप में फंसते हैं, जाल में फंसते हैं। तो यहाँ पे कमेंट दिखाने के पीछे मकसद किसी को डिमोरलाइज करना नहीं है, बस जो रिटेल ट्रेडर गलती करते हैं वो हम आपको अवेयर कर रहे हैं ताकि इस तरह की गलती आप ना कर पाए, और जनरली रिटेल ट्रेडर इस तरह की गलती करते हैं। तो चलिए कमेंट देखते हैं और उसके बाद हम उसको एनालाइज करते हैं। सबसे पहले रविंद्र कुमार जैन का जो पहला कमेंट है इसके ऊपर फोकस करते हैं। उनका क्या व्यू है? उनका मार्केट में व्यू है कि थर्टीन अप्रैल को, यानी थर्टीन अप्रैल को जो मार्केट का लो था वही लो मंडे को भी मार्केट का रहेगा और मंडे को मार्केट मिनिमम सत्रह छः सौ के लेवल पे जाएगा, जा भी सकता है। इन्होंने अपना एक ओपिनियन बनाया, कंक्लूजन बनाया, उसमें हमें कोई दिक्कत नहीं है। हम आते हैं इनके तीसरे कमेंट के ऊपर, जो लास्ट में आपको तीसरा कमेंट दिख रहा है उसके ऊपर आते हैं। बीच में क्या लैंग्वेज उन्होंने यूज़ किया उस पर हम फोकस नहीं करते हैं। मेन मेरा फोकस है कि रिटेल ट्रेडर का जो हाफ इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे वो अपना ओपिनियन बना लेते हैं, उससे आपको बचना है। अब यहाँ पे देखिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने सबसे पहले लिखा है कि सत्रह छः सौ के लेवल पे, थोड़ा सा मैं इसको क्लियर कर देता हूँ। देखिए सत्रह छः सौ के लेवल पे पुट में थर्टीन लाख के करीब ओपन इंटरेस्ट है, ठीक है, बिल्कुल है ओपन इंटरेस्ट, और वो पुट सेलिंग किए हैं, ठीक है। इन्होंने एक पॉइंट डाला ऑप्शन चेन के बेसिस पे कि थर्टीन लाख पुट राइटर्स हैं सत्रह छः सौ के लेवल पे, बिल्कुल सही इंफॉर्मेशन दिया, सत्रह छः सौ के लेवल पे थर्टीन लाख पुट राइटर्स है। अगर आप इसके बेसिस पे कंक्लूजन निकालो तो क्या होगा, आपको यही लगेगा कि पुट राइटर्स का भी पॉजिटिव होता, यानी मार्केट आपका सत्रह छः सौ के लेवल तक आ सकता है, इसके चांसेस ज़्यादा है। उन्होंने इन्फॉर्मेशन सही दिया लेकिन हाफ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किया। सत्रह छः सौ के लेवल पे आपके कॉल राइटर्स भी तो होंगे कि सिर्फ पुट राइटर्स ही रहते हैं। कॉल राइटर्स का क्या क्वांटिटी है, वो किस तरह से अपना प्रेजेंस बना रखे हैं, वो कौन बताएगा। तो चलिए वो हम समझते हैं। सबसे पहले ऑप्शन चेन पे चलते हैं, फिर हम इन्होंने जो आगे कमेंट किया उसके ऊपर ही बात करेंगे F I D I data को लेके। तो सबसे पहले हम ऑप्शन चेन पे चलते हैं और देखते हैं कि सत्रह छः सौ और इसके नीचे सत्रह पाँच सौ पे भी किस तरह का डेवलपमेंट हुआ है और किस तरह से यहाँ पे आपको हाफ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किया जाता है। और इस तरह के हाफ इन्फॉर्मेशन आपको कई जगह बहुत सारे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा, बहुत सारे न्यूज़ चैनल भी आपको स्टॉक्स में या फिर निफ्टी में इस तरह के हाफ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं ताकि आप जाल में फंसो और बिग प्लेयर्स या ऑपरेटर्स उससे पैसा बना पाए। तो वही चीज़ आपको बचना है और ये चीज़ दिखाने के पीछे मकसद वही है कि आपको इस तरह के मिस इन्फॉर्मेशन पे नहीं जाना है, आपको खुद एनालाइज करना, चाहे मैं बताऊं या कोई बताऊं, आप किसी पे भरोसा मत करो, खुद जाके देखो कि वहाँ पे है या नहीं है, तब आप उस पर भरोसा करो। तो चलिए ऑप्शन चेन पे चलते हैं, इन्होंने बताया उसको देखते हैं। तो यहाँ पे हम निफ्टी के ऑप्शन चेन पे आ गए। अब देखिए सत्रह छः सौ, यहाँ पे आपको लगभग फोर्टीन लाख से ज़्यादा पुट राइटर्स दिखेंगे, सही है, कोई दिक्कत नहीं है। सत्रह पाँच सौ के लेवल पे सिक्सटीन लाख से ज़्यादा यहाँ पे आपको पुट राइटर्स दिखेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आपके पास सिर्फ इतना इन्फॉर्मेशन है कि सत्रह छः सौ पे चौदह लाख पुट राइटर्स अभी भी बने हुए हैं जबकि मार्केट इससे बहुत नीचे है, सत्रह पाँच सौ के लेवल पे सोलह लाख पुट राइटर्स अभी बने हुए जबकि मार्केट इससे नीचे है, तो इस डेटा के बेसिस पे आप क्या ओपिनियन बनाओगे मार्केट में? तो आप यही ओपिनियन बनाओगे कि नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन मार्केट आपका सत्रह पाँच सौ के लेवल पे आएगा और इवन सत्रह छः सौ के लेवल पे भी आएगा, क्योंकि इन सारे लेवल पे आपके पुट राइटर्स अभी भी बैठे हुए हैं, पुट राइटर्स यहाँ से बाहर नहीं निकले। लेकिन अगर आपका ये ओपिनियन बनता है, ये ओपिनियन आपका गलत भी हो सकता है, रॉन्ग भी हो सकता है, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन हाफ इन्फॉर्मेशन है और इसके बेसिस पे हम अपना ओपिनियन बना रहे हैं। तो अब यहाँ पे हम पूरा इन्फॉर्मेशन देखते हैं, उसके बाद हम एक कंप्लीट ओपिनियन बनाएंगे, फिर आप देखना कि दोनों ओपिनियन में कितना ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है। तो यहाँ पे अब हम कॉल्स की तरफ देखते हैं जिसका जिक्र उन्होंने नहीं किया।
अब उन्होंने सबसे पहले सत्रह छः सौ का जिक्र किया है, यहाँ पे आपके फोर्टीन लाख से ज़्यादा पुट राइटर्स है, लेकिन सत्रह छः सौ के कॉल पे देखिए यहाँ पे लगभग आपके बत्तीस लाख कॉल राइटर्स बैठे हुए हैं। अब आप बताओ कॉल राइटर्स का व्यू क्या होता है? निगेटिव ही होता है। अब आप मुझे यहाँ पे बताओ कि मार्केट क्या सत्रह छः सौ के ऊपर आ पाएगा या नहीं आ पाएगा? आने के लिए क्या क्या कंडीशंस है? आने के लिए कंडीशंस है कि सत्रह छः सौ के लेवल पे पुट राइटर्स का क्वांटिटी बढ़ना चाहिए या नहीं तो कॉल राइटर्स क्वांटिटी घटना चाहिए। अगर सेम सिचुएशन बना रहा मंडे को पहले घंटे तक यहाँ पे बत्तीस लाख कॉल राइटर्स बने रहे और उधर चौदह लाख पुट राइटर्स बने रहे, तो क्या मार्केट सत्रह छः सौ ऊपर आ पाएगा? मुश्किल है, नहीं आ पाएगा, बहुत मुश्किल है। आने के लिए क्या होगा, इधर आइधर कॉल राइटर्स क्वांटिटी घटेगा या उधर पुट राइटर्स क्वांटिटी इंक्रीज होगा तभी आएगा, या नहीं तो कोई न्यूज या फिर ट्रिगर्ड पॉइंट मिलेगा तभी आता हुआ दिखेगा, अदरवाइज नहीं आएगा। तो आपने हाफ इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे कंक्लूड कर लिया कि मार्केट यहाँ तक आएगा, लेकिन फुल इन्फॉर्मेशन देखा है उसके बेसिस पे लग रहा है कि नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि यहाँ पे चौदह लाख पुट राइटर्स दम लगाएंगे कि मार्केट सत्रह छः सौ के लेवल पे आ जाए, लेकिन उससे डबल लगभग आपके बत्तीस लाख कॉल राइटर्स क्या दम लगाएंगे कि मार्केट सत्रह छः सौ के नीचे रहे। और जीतता कौन है? जिसके पास ज़्यादा नंबर होता है। मार्केट में नंबर का गेम होता है, अगर आपके पीछे ज़्यादा लोग हैं तो आप मार्केट को मैनिपुलेट कर सकते हो, ज़्यादा पैसा है तो मैनिपुलेट कर सकते हो, लेकिन आपके पास कम नंबर है, कम पैसा है तो आप मार्केट को मैनिपुलेट नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए सत्रह छः सौ के कॉल पे ज़्यादा लोग बने हुए हैं, तो मार्केट क्या करेगा, इनको ज़्यादा फेवर करेगा, इनके अकॉर्डिंग मार्केट चलेगा, ना कि पुट राइटर्स के अकॉर्डिंग। तो इसलिए सत्रह छः सौ का लेवल पे जो उन्होंने एनालाइज किया वो हाफ इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे, और यही चीज़ आपको देखना है। अगर आप सिर्फ कमेंट देख के या फिर इस तरह के डेटा कहीं भी दो, मैं दूँ या कोई भी न्यूज़ चैनल वाला दो या फिर यूट्यूब चैनल वाला दो, उसके बेसिस पर रिएक्ट करोगे तो आप गलत ओपिनियन बना पाओगे। और मेरा वीडियो बनाने के पीछे मकसद यही था कि आपको इस तरह का सही ओपिनियन मिल सके, आप मार्केट के साइकोलॉजी को सही तरीके से समझ पाओ। वैसे जनरल टाइम में क्या होता है, Monday to Friday market open रहता है, सैटरडे संडे को हम लोग भी थोड़ा बहुत रेस्ट करते हैं, तो टाइम नहीं मिल पाता। अभी चार दिन का छुट्टी था, हॉलीडे था, तो मैंने सोचा कि इसके ऊपर वीडियो बना लेते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मार्केट के साइकोलॉजी को समझना पड़ेगा और मार्केट में किस तरह से ट्रैप किया जाता लोगों को, हाफ इन्फॉर्मेशन मिस इन्फॉर्मेशन देके, वो चीज़ भी आपको यहाँ पे आना चाहिए। उसके बाद हम सत्रह पाँच सौ के लेवल पे भी देखते हैं, सोलह लाख पुट राइटर्स हैं, लेकिन यहाँ पे इक्कीस लाख कॉल राइटर्स यहाँ पे बैठे हुए हैं उनके स्वागत के लिए। ठीक है, तुम सोलह लाख हो, यहाँ पे हम इक्कीस लाख है, तो क्वांटिटी किसका ज़्यादा होगा? सपोज that आप रस्सी का गेम खेले हो, अगर किसी तरफ इक्कीस लोग हैं और किसी तरफ सोलह लोग हैं सेम स्ट्रेंथ के, तो कौन जीतेगा? जिधर ज़्यादा नंबर होगा वो जीतेगा। तो इस तरीके से आप समझ सकते हो। तो यहाँ पे इक्कीस लाख आपके कॉल राइटर्स हैं और उसके अगेंस्ट सोलह लाख पुट राइटर्स हैं, मतलब सत्रह पाँच सौ का लेवल के नीचे मार्केट रहने के चांसेस ज़्यादा हैं।
अगर ये ऊपर कब आ सकता है, ऊपर एक ही कंडीशन में आ सकता है, आइदर कोई न्यूज़ मिले पॉजिटिव या फिर ट्रिगर मिले। रिजल्ट सेशन भी स्टार्ट हो गया, अगर तीन चार कंपनी का रिजल्ट पॉजिटिव में आ गया बड़े बड़े कंपनी का, तो मार्केट को ट्रिगर मिल जाएगा, फिर ये सबको ब्रेक करते हुए ऊपर आ जाएगा, फिर यहाँ पे डेटा कोई काम नहीं करेगा। दूसरा होगा कि अगर यहाँ पे कॉल राइटर्स घट जाएंगे, यानी कॉल राइटर्स आपके दस लाख के करीब हो जाए और पुट राइटर्स उतने ही रहे, तो फिर मार्केट सत्रह पाँच सौ के लेवल को ब्रेक करके ऊपर आ जाएगा। लेकिन अगर इक्कीस लाख यहाँ पे कॉल राइटर्स बने हुए हैं लेकिन उधर पुट राइटर्स आपके लगभग चालीस लाख के करीब हो जाए, तो फिर इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर आ जाएगा। अगर सेम सिचुएशन रहा जैसा अभी है, इधर आपके इक्कीस लाख है और इधर आपके सोलह लाख है, तो सत्रह पाँच सौ का लेवल ब्रेक होने के चांसेस कम हैं। इसलिए आपको पूरे डेटा को रीड करना, किसी एक तरफ लेके नहीं बैठ जाना कि हम सिर्फ पुट साइड की तरफ देखेंगे और हम सिर्फ कॉल साइड की तरफ देखेंगे। आपको देखना होगा तो दोनों साइड को देखना होगा, तब आप एक कंक्लूजन पे आएंगे। तो अब आप बेहतर बता सकते हो कि मार्केट का क्या ओपिनियन होगा, और वही हम डेली वीडियो में आपके साथ शेयर करते हैं, आपको बताते हैं। तो यहाँ पे हम इनके दूसरे पॉइंट पे फोकस करते हैं। उन्होंने बताया कि एफ I I ने ह्यूज कॉल बाइंग किया है। ध्यान दीजिए कि एफ I I ने ह्यूज कॉल बाइंग किया है, जो तुमको नहीं दिख रहा है क्या, तो लैंग्वेज में नहीं जाते, देखते हैं क्या एफ I I ने ह्यूज कॉल बाइंग किया है क्या। इसमें भी इन्होंने हाफ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किया। चलिए इसके भी हम फुल इन्फॉर्मेशन को देखते हैं। तो इसी तरीके से आपको कभी कभी हाफ इन्फॉर्मेशन मिलेगा F I D I data को लेके, निफ्टी के ऑप्शन चेन को लेके, बहुत सारे चार्ट बेसिस पे भी आपको हाफ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराया जाएगा। तो आप किसी पे बिलीव मत करो, मेरे पे भी मत करो, आप खुद जाके वहाँ पे देखो कि क्या इन्फॉर्मेशन है, आप फुल इन्फॉर्मेशन को एनालाइज करो, फिर आप एक कंक्लूजन पे आ सकते हो और वो कंक्लूजन बेहतर होगा। अब यहाँ पे इनके साथ क्या हो सकता है, अगर मंडे को मार्केट इनके फेवर में चला गया तो क्या करेंगे, इनके पास कॉन्फिडेंस की कमी नहीं होगी, बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस आ जाएगा। फिर क्या करेंगे, ज़्यादा पैसे के साथ खेलेंगे और अल्टीमेटली मार्केट जितना दिया उससे डबल लेके चला जाएगा। तो इस तरीके से आप गलत इन्फॉर्मेशन को इंटरप्रेट करके भी कभी-कभी आप सही हो सकते हो, उसके बाद ओवर कॉन्फिडेंस आएगा और वही चीज़ आपको डुबाएगा मार्केट में। और वही कारण है कि कोविड के बाद जितने भी लोग एंट्री किए, पच्चीस परसेंट लोग अभी ऑलरेडी बाहर निकल चुके हैं और बाकी आपके उसमें से भी पच्चीस तीस परसेंट यानी सिर्फ उसमें से लगभग बीस से दस परसेंट लोग ही बचेंगे, बाकी सारे के सारे लोग बाहर निकलेंगे। और अगर आपने भी एंट्री किया है और अगर आपको मार्केट में सस्टेन करना है तो इस तरीके के मिस इन्फॉर्मेशन पे आपको रिएक्ट नहीं करना, इस तरह के मिस इन्फॉर्मेशन से आपको बचना है। ये मिस इन्फॉर्मेशन आपको कहीं पे भी मिल सकता है, आपके व्हाट्सएप पे मिल सकता है, मैसेज पे मिल सकता है, टेलीग्राम पे मिल सकता है, कहीं पे मिल सकता है। किसी भी इन्फॉर्मेशन पे ट्रस्ट मत करो, खुद जाके एनालाइज करो, सारा डेटा आपके सामने है, आपके पास है।
किसी पे भी भरोसा मत करो, खुद एनालाइज करो, उसके बाद खुद एक कंक्लूजन पे आओ। अब यहाँ पे हम F I D I data को एनालाइज करते हैं कि इन्होंने जो कहा है सही है या नहीं है, या फिर आधा अधूरा इन्होंने इन्फॉर्मेशन दिया है। तो यहाँ पे आपको F I D I data को भी अच्छे से एनालाइज करना आना चाहिए। यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट है, किस पे ध्यान देना, किस पे ध्यान देना नहीं है, ये भी आपको आना चाहिए। तो सबसे पहले हम कैश मार्केट को देखना चाहेंगे। कैश मार्केट एक आपको क्लियर कट इंडिकेशन दे देता है कि यहाँ पे एफ I I और डी I का क्या व्यू है मार्केट को लेके। तो अगर आप यहाँ पे देखें, पिछले पाँच दिनों से एफ I I लगातार सेलिंग ही कर रहे हैं। थर्टीन अप्रैल को भी इन्होंने दो हज़ार करोड़ का सेलिंग किया है। तो एफ I I का मार्केट को लेके क्या व्यू है ओवरऑल, वो आपको कैश मार्केट के डेटा से पता चल जाएगा। अगर उनका पॉजिटिव व्यू रहता है वो थोड़ा बहुत भी, लेकिन बाइंग जरूर करते हैं, और अगर उनका निगेटिव व्यू रहता है तो वो जोरदार सेलिंग साइड की तरफ जाते चलते हैं। और आप देख भी सकते हो पुराना डेटा को उठा के, जब मार्केट ने एटीन थाउजेंड के लेवल को टच किया था उस टाइम पे देखिए लगातार first three days of April में उन्होंने बाइंग किया था। यहाँ पे बाइंग डेटा देख सकते हो। और इस टाइम पे सबका भी पॉजिटिव था, इवन एफ I का भी पॉजिटिव था, इसलिए उन्होंने बाई किया था। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि अगर उनका पॉजिटिव व्यू रहता है, थोड़ा बहुत भी वो बाइंग करते हैं या नहीं तो सेलिंग करते हैं, तो सेलिंग पाँच सौ करोड़ से कम का करते हैं। तो अभी जो एफ I का व्यू है ओवरऑल वो आपको कहाँ से मिल जाएगा, कैश मार्केट के डेटा से मिल जाएगा कि एफ I का जो व्यू है यहाँ पे वो आपका निगेटिव साइड की तरफ व्यू है। वहीं डी I के व्यू की लेते हैं तो डी I ने यहाँ पे लगभग चौदह सौ दस करोड़ का बाइंग किया है। तो एफ I I और डी I दोनों को एक साथ कंबाइन करो, फिर भी यहाँ पे ओवरऑल छह सौ करोड़ से ज़्यादा का नेट सेलिंग किया गया। तो नेट सेलिंग हुआ यहाँ पे कैश मार्केट में, और यही डेटा हमें निगेटिव हिंट और इंडिकेशंस देता है। तो सबसे पहला और इंपॉर्टेंट डेटा जो आपको रीड करना है वो आपको कैश के डेटा को रीड करना है। कैश के बाद ही कोई डेटा इंपॉर्टेंट होता है। उन्होंने एफ I options buying का डेटा दिया, वो सबसे लिस्ट इंपॉर्टेंट होता है। सबसे पहला डेटा है कि एफ I का क्या व्यू दे रहा है, निगेटिव व्यू दे रहा है, और देख सकते हो लगातार वो सेलिंग ही कर रहे हैं, मतलब उनके तरफ से बाइंग करने का कोई मूड ही नहीं है। उसके बाद यहाँ पे हम कुछ और डेटा को रीड करते हैं। अब एफ एन ओ डेटा पे आते हैं। एफ एन ओ डेटा में जो इंपॉर्टेंट रहता है वो क्या रहता है, F I I index future में उन्होंने क्या किया। सबसे पहले यहाँ पे आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट कैश का डेटा रहता है। कैश के डेटा के बाद जो मार्केट का डायरेक्शन बताता है एफ I I और डी I का, वो बताता है इंडेक्स फ्यूचर में। तो एफ I I का इंडेक्स फ्यूचर में क्या व्यू है, तो यहाँ पे भी देखिए तेरह अप्रैल को दो हज़ार करोड़ का सेलिंग किया है, उससे पहले बारह अप्रैल को पंद्रह सौ, उससे पहले ग्यारह अप्रैल को दो हज़ार करोड़ का सेलिंग किया है। मतलब फ्यूचर और कैश जो दो इंपॉर्टेंट इंडिकेटर रहता है एफ I I के मूड को पकड़ने का, वो दोनों जगह पे सेलिंग किया जा रहा है। अगर सिंगल डे बात कर लो तो फ्यूचर और कैश मिला के लगभग एफ I I ने चार हज़ार करोड़ का सेलिंग कर दिया है। तो उसके बाद किस लिहाज से आपके एफ I I का पॉजिटिव व्यू मार्केट को लेके, अब यहाँ पे उनका क्या कहना था, उनका कहना था कि यहाँ पे बाइंग हुआ है। एफ I I ने इंडेक्स ऑप्शन में बाइंग जरूर किया, लेकिन इंडेक्स ऑप्शन में क्या बाइंग किया, कॉल बाई किया, पुट बाई किया, उससे हमें कोई क्लियर कट आइडिया नहीं मिल रहा। उन्होंने चार हज़ार करोड़ का सेलिंग किया, हेज करने के लिए भी वो यूज करते हैं ऑप्शंस को। तो ऑप्शंस के डेटा हमारे लिए लिस्ट इंपॉर्टेंट रहता है, हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट डेटा रहता है वो रहता है कैश और उसके बाद फ्यूचर। कोई भी जो जानकार लोग हैं उनसे जाके पूछना कि F I D I data में हम क्या देखते हैं। सबसे पहले बोलेंगे कि कैश के डेटा को देखो, उसके बाद फ्यूचर के डेटा को देखो। यही दो इंपॉर्टेंट रहता है। ऑप्शंस का डेटा लिस्ट इंपॉर्टेंट रहता है जिस पे हम ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे। कभी कभी फोकस करते हैं लेकिन फोकस नहीं करते हैं। ये डेटा को अगर आपको समझना है तो आप मार्च के मंथ में या फरवरी के मंथ में चले जाओ। यहाँ पे तो सात हज़ार करोड़ का दिख रहा है, मार्च और फरवरी में तेरह तेरह हज़ार करोड़ का आपको ऑप्शंस में बाइंग दिखेगा, लेकिन मार्केट के मूड और सेंटिमेंट में कोई फर्क नहीं है, मार्केट गिर रहा है, गिर ही रहा है। तो ये सिर्फ और सिर्फ अपने पोजीशंस को हेज करने के लिए भी, बहुत सारे तरीके से अपने पोजीशंस को सिक्योर करने के लिए भी इस तरह का हथकंडा अपनाया जाता है। और कभी-कभी इस तरह का मिस इन्फॉर्मेशन आप लोगों को दिया जाता है ताकि आप लोग इस पर रिएक्ट करो और ट्रैप में फंस जाओ। इसलिए आपको ऑप्शंस के डेटा को उतना इंपॉर्टेंट नहीं लेना है। उसके बाद यहाँ पे हम स्टॉक्स पे आना चाहेंगे और यहाँ पे भी आप देख सकते हो स्टॉक्स का फ्यूचर का डेटा भी इंपॉर्टेंट रहता है। पहला कैश का डेटा रहता है, दूसरा आपका इंडेक्स फ्यूचर का डेटा रहता, तीसरा स्टॉक फ्यूचर का डेटा रहता। फ्यूचर के अलावा ऑप्शंस के डेटा में हम फोकस ही नहीं करेंगे ज़्यादा। यहाँ पे देख लो थर्टीन अप्रैल को सेलिंग ही किया गया, उससे पहले भी सेलिंग है, उससे पहले भी सेलिंग है। तो जहाँ पे भी फ्यूचर्स या फिर कैश हर एक जगह पे सेलिंग किया गया है। तो अगर उनका पॉजिटिव व्यू रहता तो सबसे पहले फ्यूचर या फिर कैश में हमें वो इंडिकेशंस दिखता जैसे कि अप्रैल के फर्स्ट थ्री डेज में देखने को मिला है। उसके अलावा आप स्टॉक ऑप्शंस में भी देख लो, डेटा निगेटिव की तरफ ही है, तो ऑप्शंस के डेटा को हम उतना सीरियसली नहीं लेंगे। अगर हमें फ्यूचर्स से पॉजिटिव इंडिकेशन मिल रहा है तब हम ऑप्शंस की तरफ देखेंगे, अदरवाइज ऑप्शंस के डेटा के बेसिस पे कोई कंक्लूजन पे नहीं आएंगे। तो उन्होंने जो कमेंट पे बोला है वो सिर्फ किसके डेटा के बेसिस पे बोला है, इंडेक्स में ये जो आपको डेटा दिख रहा है इसके बेसिस पे बोला है कि यहाँ पे कॉल बाइंग किया गया। ये अगर डेटा के बेसिस पे आप मार्केट के ओपिनियन पे आते हो तो गलत ओपिनियन पे आओगे। यहाँ पे मैं आपको एक और डेटा दिखाना चाहूँगा, एस जी एक्स निफ्टी। हमारा मार्केट आज बंद है, लेकिन अगर हमारा मार्केट आज ओपन होता तो कहाँ पे ट्रेड कर रहा होता, seventeen thousand four twenty five से फोर थर्टी के लेवल पे ट्रेड कर रहा होता। यानी उनका जो व्यू था seventeen thousand four seventy five, जो थर्टीन अप्रैल का लोएस्ट पॉइंट था, इससे नीचे मार्केट नहीं जाएगा, लेकिन इससे ऑलरेडी आपका लगभग चालीस से पचास पॉइंट नीचे मार्केट ट्रेड कर रहा है। तो अगर आज मार्केट ओपन रहता तो उनका जो ओपिनियन था वो पूरा का पूरा गलत हो जाता, क्योंकि उनका ओपिनियन हाफ इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे था।
तो आपको इस तरह के मिस इन्फॉर्मेशन या फिर हाफ इन्फॉर्मेशन पे रिएक्ट नहीं करना है। कभी कभी आपको ये इन्फॉर्मेशन भी मिलता हुआ दिखेगा जिस पे आप अनचाहे में रिएक्ट कर जाते हो। इसलिए मैं ये वीडियो बना के आपको बताया कि इस तरह के मिस इन्फॉर्मेशन से आपको बचना है और सारे डेटा को आपको खुद जाके एनालाइज करना है कि वहाँ पे क्या कुछ है। उसके बाद आप एक कंप्लीट इन्फॉर्मेशन पे पहुँच पाओगे और उसके बाद जो आपका मार्केट का ओपिनियन होगा वो काफ़ी हद तक सही होगा। उसके बाद भी आपको नुकसान हो सकता है, मार्केट अगेंस्ट में जा सकता है, लेकिन उसके बाद जो आप कंक्लूजन पे आओगे वो कंक्लूजन ज़्यादा बेहतर रहेगा, जबकि ये हाफ इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे कोई कंक्लूजन पे आते हो तो। सो, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक करके इनकरेज कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सबको इस तरह के इन्फॉर्मेशन मिल सके। सो that's all friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट को लेके। जय हिंद।